Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Apotheosis सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, Luo Zheng द्वारा अटैक करने के लिए जा रहा होता है, जो किंग ऑफ लाइफ एक अपनी लीफ को भेजते हुए Luo Zheng के हाथ में बन जाता है। Luo Zheng सोच रहा होता है क्या चल रहा है, मैं अपने राइट हैंड को सडनली फील नहीं कर पा रहा हूँ, ये वीक लग रहा है, मैं पावर मैं पावरलेस फील कर रहा हूँ। उसके हाथ से वो स्वॉर्ड छूट जाती है और नीचे गिर रही होती है। तभी याओ भी अपनी थंडर से अटैक कर देती है। तो एपिसोड नंबर 377 की स्टार्टिंग होती है। Luo Zheng की स्वॉर्ड नीचे गिर रही होती है और वो Luo Zheng को थंडर से लगता है, वेल वो जो याओ ने अटैक किया होता है, Luo Zheng नीचे लगता है, वेल ग्राउंड पे गिरता जाके उसकी स्वॉर्ड भी नीचे गिरती जा रही होती है कंटिन्यूसली। Luo Zheng नीचे गिरा होता है ग्राउंड पे, सोच रहा होता है कि नहीं मैं तो भूल ही गया था मेरी स्वॉर्ड को ज्यादा हैवी है, ये तो ऐसे नीचे सिंक होती रहेगी ग्राउंड में, मेरे को कोई दूसरी यूज करनी पड़ेगी। Luo Zheng उठता तभी किंग ऑफ लाइफ लीव्स को उसके कंधे पे, लात पे, पीठ पे लगा देते। Luo Zheng सडनली कुछ ज्यादा वीक फील करता है और ऐसे बैठ जाता है। किंग ऑफ लाइफ बोलती है कि बाकी तुम्हारे ऊपर ही आओ। या बोलती है हंसते हुए कि तुम कुछ ज्यादा लंबे टाइम से स्ट्रगल कर रहे थे, अब तुम कुछ नहीं कर सकते, अब फाइनली टाइम एंड करने का। वो अपने अटैक को यूज करती है होली थंडर, पूरे आसमान को थंडर कवर कर रही होती है। Luo Zheng ऐसे नीचे पड़ा होता है। शैडो हेवनली वेंटेड बोलता है कि मेरे किंग मैं अभी भी नीचे हूँ। या बोलती है कि तुम चिंता मत करो, तुम नहीं मरोगे। डिवाइन एरो बोलता है ये कुछ ज्यादा ही है, कुछ ना कुछ मेरे को करना ही पड़ेगा। उसकी तरफ फायर से अटैक होता है, वेल ब्लास्ट होता है, तब वो जल्दी बाहर निकलता है और बोलता है यार रोक दो इसे, Luo Zheng को छोड़ दो वरना तुम मर जाओगे। वो अपने रिब से वेल एरो को निकाल मतलब लोड कर लेता है अपनी बो में। या वो सोच रही होती है कि इस ओल्ड गाय का एरो कुछ ज्यादा ही वेल अजीब सा लग रहा है, पर मैं Luo Zheng को क्यों छोड़ दूं। तभी डिवाइन एरो अपने एरो से शूट कर देता है। डिवाइन एरो की लाइफ एनर्जी काफी सा कम हो जाती है। वो जो एरो होता है वो जल्दी से जाता है और याओ की पीठ में लग जाता है। याओ जल रही होती है और पूरी तरह से खत्म हो जाती है। डिवाइन एरो बोलता है चल क्या रहा है। वो सोच रहा होता है कि जब जो बोन एरो होती है वो किसी टारगेट को हिट करती है, जो टारगेट होता है वो ब्लड फ्लेम में पूरी तरह से कवर हो जाता है। जो फ्लेम होती है वो ओपोनेंट के फ्लैश को कम्प्लीटली मेल्ट कर देती है, कुछ भी पीछे नहीं छूटता। पर याओ ने तो जरा भी साइन नहीं दिखाए पेन के, जो कि पॉसिबल ही नहीं है। उसे चिल्लाना चाहिए था बहुत जोर से। तभी जो हमें याओ का स्केलेटन दिखाई देता है वो हंस रहा होता है जोर जोर से। तभी याओ अपने हाथ से वो ले लेती है वेपन को और बोलती है कि तुम्हारा एरो इतना ज्यादा बुरा नहीं था, पर ये जो मेरी बॉडी थी वो सब्सटीट्यूट थी, वेल फेक बॉडी थी, यिंग ने मेरे लिए बना के दी थी। अगर तुमने अभी भी गिव अप नहीं किया तो तुम ट्राई क्यों नहीं करते दोबारा। डिवाइन एरो सोच रहा था अगर मैं सेकंड एरो को भी शूट करूंगा तो अनदर थर्ड मेरी लाइफ फोर्स मेरे से चली जाएगी, और मैं अगर तीनों एरोस को शूट कर दूंगा तो मैं मर जाऊंगा। तो मैं क्या करूं, दे की भीख मांगू या फिर फाइट करूं लास्ट तक। फिर वो एक और एरो को शूट कर देता है, वो वेल पूरी तरह से ओल्ड हो जाता है। वो जो एरो होता है वो किंग ऑफ लाइफ की तरफ जा रहा होता है। किंग ऑफ लाइफ सोच रही होती है अभी मेरी तरफ अटैक करने की सोच रहा है। डिवाइन एरो सोच रहा होता है अगर यिंग अभी भी यहाँ पे है तो वो काफी ज्यादा डुप्लीकेट्स को बना सकती है याओ के लिए और किसी को भी हील कर सकती है, तो सबसे ज्यादा अच्छा तरीका यही होगा कि मैं इसे मार दूं। वो एरो किंग ऑफ लाइफ को लगता है। किंग ऑफ लाइफ नॉर्मली उस एरो को बाहर निकाल देती है। वेल नॉर्मली एक वेन टाइप को निकालते है जिसने एरो को अपने ऊपर ले लिया होता है, उस वेन पे इफेक्ट पड़ रहा होता है, फिर वो उस वेन को कट कर लेती है हाफ़ में। यिंग बोलती है कि तुम्हारी जो बॉडी है वो ब्लड को यूज़ करती है एज अ फ्यूल है ना? पर ये कॉन्सिडेंसली है कि वेल जो मेरी ब्लड वेन्स है, वो भी मेरे ब्लड से फ्यूल्ड है। और इसका मतलब ये भी है कि ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर सकते हैं। मैं मरूँगी नहीं इस चीज़ से। मेरे पास कुछ ज़्यादा ही लार्ज अमाउंट है लाइफ एनर्जी का। पर नॉर्मली इसने कट ऑफ़ ही कर दिया होता है एक तरीके एक तरीके से। डिवाइनर वो काँप रहा होता है और उसके पसीने छूट रहे होते हैं, वो सोच रहे होते नहीं, ये इम्पॉसिबल है, ये मेरा वेपन था। इतने ज़्यादा सालों से मैं इस रेजिस्टेंस को प्लॉट कर रहा हूँ और इनके लिए कुछ भी नहीं, पर मज़ाक है। मैंने अपने दो एरोस को यूज़ कर लिया, मेरे पास सिर्फ़ टू थर्ड ही अपनी लाइफ फोर्स बची हुई है। मैं फाइव सेलेस्टियल डिकेज में एंटर हो जाऊँगा। या बोलते कि ये ओल्ड मैन अब कुछ भी नहीं कर सकता, ये जरा भी हार्मफुल नहीं है। अब बाय लूजिंग वो अपनी थंडर को यूज़ करती है वेल अपने हाथ को क्लोज करती है, जो थंडर होती है उसकी वो एक स्नेक में कन्वर्ट हो जाती है। लूजिंग बोलता है तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे मार सकते हो? या बोलती है कि तुम अभी भी बड़ी बड़ी बातें कर रही हो, मर जाओ यहाँ पे। या सोच रही होती है तो मेरी होली थंडर को टाइम लगता है पावर को अक्यूमुलेट करने के लिए, पर इस यूनिवर्स में कोई भी इसे डायरेक्टली रेजिस्ट नहीं कर सकता है। वो थंडर होती है, वो लूजिंग के ऊपर गिरने लगी होती है, वो थंडर लूजिंग से टकराती है। ऐसे ही जो बादल होते हैं वेल थंडर होती है, वो गरज रही होती है या वो सोच रही होती है कि टॉप फोर हेवनली वेंट्रेट्स भी मेरे इस अटैक को रेजिस्ट नहीं कर सकते अपनी फ़िज़िकल बॉडीज की हेल्प से। रेलम लॉर्ड को तो तुम छोड़ ही दो, ये तो पूरी तरह से एनाहिलेट हो गया होगा मेरी होली लाइटनिंग से। तभी ऐसे ही क्लाउड्स फैल गए होते हैं, या बोल रही होती है कंप्लीट हो गया। क्लाउड्स निकल रहे होते हैं बाहर, तभी हमें दिखाई देता है कि लूजिंग बिल्कुल ही ठीक होता है, उसे कुछ नहीं हुआ होता। या या को ज़्यादा हैरान हो जाती है, बोलते क्या इसके तो कपड़े भी नहीं फटे हैं, एक भी सिंगल स्क्रैच नहीं इसकी बॉडी के ऊपर, किस तरह का मैजिक ट्रेजर है ये इसकी शर्ट। वेल अगर हो भी गया होता अटैक तो ये विल ऑफ़ द वर्ल्ड भी तो यूज़ कर ही सकता है। फिर हमें सेलेस्टियल वोल्फ ग्रेट वर्ल्ड का सीन दिखाया जाता है जो कि सूडो सेंट्स कंट्रोल करते हैं। लूजिंग सोच रहा था या ये सोच रही है कि कंसेंट्रिक क्लोज ने मेरी हेल्प की है सारे डैमेज को रेजिस्ट करने के लिए, पर बात यह है कि मैंने ट्रांसफ़र एबिलिटी को यूज़ किया है। मैंने जो याओ की थंडर थी उसे उस ग्रेट वर्ल्ड के ऊपर भेज दी जो कि सूडो सेंट्स ऑक्यूपाई करते हैं। वेल मैंने सही गेस किया था। Will of the world guys, जब से मैंने उस ड्रैगन को मारा है तो जो विल ऑफ़ द वर्ल्ड है और लोअर वर्ल्ड वेल एक दूसरे के साथ फ्यूज हो गए हैं, अपर वर्ल्ड और लोअर वर्ल्ड की जो विल है, और जो मेरी विल है वो पूरे यूनिवर्स में फैलती जा रही है। अब मैं काफी ज्यादा वर्ल्ड्स को कंट्रोल कर सकता हूँ और जो मेरा कंट्रोल है वो टाइम के साथ इंक्रीज होता जा रहा है। वेल एक टाइम है जब ये पूरी तरह से कंट्रोल कर पाएगा। अब ये ग्रेट रेलम्स में भी फैल गया है जो कि सूडो सेंट्स कंट्रोल कर रहे हैं, इसलिए मेरे को चिंता नहीं करनी है कि मैं इनोसेंट पीपल्स को हर्ट कर दूंगा। वो जो थंडर होती है वो उस प्लेस में गिरती है और कुछ लोगों को मार रही होती है। तीन बच के हवा में पहुंच जाते हैं। बोल रहा होता है ये कैसी थंडर थी, ये तो कुछ ज्यादा टेरिफाइंग पावर है इसमें। दूसरा बोलते हैं तो इम्पॉसिबल है, हमारे जो सेंट रेस के हेवनली वेंट्रेट्स है वो ऑलरेडी सनफ्लावर गेट वर्ल्ड की तरफ जा रहे हैं। ये कोई मतलब हो ही नहीं सकता कि ह्यूमन रेस ने हिम्मत की और अपनी फोर्सेस को डिवाइड करके हमारे ऊपर अटैक कर दिया इस टाइम पे। दूसरा बोलता है कि ये हो सकता है हेवनली वेंट्रेट का अटैक, हमें जाना पड़ेगा और सेंट रेस के हेवनली वेंट्रेट्स को रिपोर्ट करना पड़ेगा। वो थंडर फिर गिर रही होती है, वो बोलते हैं तीनों की नहीं ये वापस आ रही है भागो। तब वो जो थंडर होती है वो उन तीनों को लगती है और वो वहीं पे मर जाते हैं।
सोच रहा होता है इतना बुरा नहीं था, मैंने तीन रेलम लॉर्ड्स को एलिमिनेट कर दिया है और बाकी जो सूडो सेंट्स की पूरी प्लेटून थी सेलेस्टियल वोल्फ ग्रेट वर्ल्ड में उन्हें डिस्ट्रॉय कर दिया है। वेल पूरी आर्मी को डिस्ट्रॉय कर दिया इसने एक तरह से सेलेस्टियल वोल्फ ग्रेट वर्ल्ड में। लूजिंग सोच रहे थे पावर ट्रांसफर सच्ची मुच्ची अमेजिंग काम करती है। या बोलती नहीं मैं बिलीव नहीं कर सकती, वो अपना अटैक यूज करती है सेक्रेड थंडर चेन हैमर, वो जो उसका वेपन होता है वो लूजिंग की तरफ जा रहा होता है। लूजिंग नॉर्मली अपनी फिंगर को आगे की तरफ करता है, एक बैरियर टाइप क्रिएट हो जाता है और उसके अटैक को रोक देता है। या हैरान हो जाती है कुछ ज्यादा ही, या बोलते द्वारा। लूजिंग बोलता है कि यूजलेस है, तुम्हारे अटैक से मेरे ऊपर एक स्क्रैच भी नहीं पड़ेगा सिंगल। लूजिंग उसे फिर रोक लेता है, वो लूजिंग की तरफ दोबारा अटैक कर रही होती है, लूजिंग उसे आसानी से रोक ले रहा होता है। किंग ऑफ लाइफ बोलती है याओ तुम्हारे जो अटैक्स हैं इससे कोई भी डैमेज नहीं पड़ रहा है इसके ऊपर, चलो मैं ट्राई करती हूँ, अगर मेरा गैस सही है। वो फिर लूजिंग के पास जाती है और बोलती है अगर मेरा गैस सही है तो तुम पावर को अब्जॉर्ब कर रहे हो, सेम मेरे टेन थाउजेंड फोल्ड विलो लीफ की तरह। लूजिंग ये सुन के चुप होता है। या वो सोच रही होती है जो टेन थाउजेंड फोल्ड विलो लीफ है वो मैंने काफी ज्यादा हार्ड वर्क के बाद क्रिएट किया है, मतलब काफी ज्यादा सालों के काम के बाद मैंने बनाया था। ये किसी की भी एनर्जी को अब्जॉर्ब कर सकती है और ten of million willow flowers में ट्रांसफर कर सकती है जो कि इस पूरे वर्ल्ड में फैले हुए हैं, जो कि एक पावरफुल लिंक से कनेक्टेड है सारे प्लांट्स। ऐसे तो मतलब इसकी पावर मेरी तरह सिमिलर है, पर इसके मेथड कैसे होंगे, शायद ये इसकी बॉडी से रिलेटेड है। लूजिंग बोलता है हाँ हो सकता है सेम ही है। तभी किंग ऑफ लाइफ कुछ वेन्स टाइप को निकालती है। लूजिंग हैरानी से देख रहा होता है और लूजिंग को बांध देती है। लूजिंग सोच रहा होता है ये क्या चीज है, मुझे लगता है कि ये मेरे को इस तरह से ट्रैप करेगी, ये स्मार्ट है पर ये चीजें यूजलेस नहीं है। किंग ऑफ लाइफ बोलती है कि इस वाइन को बॉन्ड ट्रांसफॉर्मिंग वाइन बोलते हैं, अगर कोई टारगेट इसमें फंस जाएगा तो वो डायरेक्टली प्रे की वाइटैलिटी को अब्जॉर्ब कर सकती है तब तक जब तक वो पूरी तरह से ड्राई ना हो जाए। चलो देखते हैं तुम रेजिस्ट कर सकते हो और अपनी लाइफ को होल्ड कर सकते हो। अगर तुम्हारे पास मेरी तरह सेम पावर है तो मैं तो ये डेफिनेटली यूजलेस है ब्रूट फोर्स को तुम्हारे अगेंस्ट में यूज करना। लूजिंग अपने आप को छुड़ाने की कोशिश कर रहा होता है, तभी एक एंड निकलता है वेन का बाहर और उसमें लाइफ एनर्जी आ जाती है। किंग ऑफ लाइफ बोलती है ग्रेट है काम कर रहा है, या बोलती है कि शुक्रिया तुम्हारी हेल्प के लिए, मैंने ये नहीं सोचा था कि लूजिंग इतना ज्यादा मुश्किल हो जाएगा और ट्रिकी हो जाएगा हैंडल करने के लिए। किंग ऑफ लाइफ बोलती है कि मैं अपना बेस्ट कर रही हूँ। किंग ऑफ लाइफ बोलती है मैं खुद के लिए कर रही हूँ क्योंकि मेरा इंटरेस्ट है। वो बोलती है ठीक है। वो जो वाइटैलिटी होती है वो ऊपर की तरफ आ जाती है और किंग ऑफ लाइफ के हाथ में। किंग ऑफ लाइफ सोच रही होती है कि सिर्फ लाइफ फोर्स जब प्रे की पूरी तरह से सक्ड आउट हो जाती है तभी एक ग्लोइंग ग्रीन बॉल बनता है, पर इसके एक्सप्रेशन तो जरा भी चेंज नहीं हो रहे, लूजिंग स्माइल ही कर रहा होता है। तो ये इसकी कंप्लीट लाइफ फोर्स नहीं होगी क्या? इसका मतलब और भी ज्यादा बींग्स इसकी बॉडी में रिजाइड करते हैं, तभी कुछ ज्यादा ऐसे लाइफ फोर्स की बॉल्स बाहर आ रहे होते हैं। पर शायद लूजिंग की बॉडी के अंदर जितने भी लोग हैं उनकी वाइटैलिटी ये निकाल रही है बाहर। किंग ऑफ लाइफ को ज्यादा हैरान हो जाती है, बोलती कैसे पॉसिबल है, क्या ऑलरेडी डजन है, मतलब इतने ज्यादा बींग्स इसकी बॉडी के अंदर, या फिर यही ऐसा पर्सन जिसके पास डजन ऑफ लाइफ्स हैं। और ऊपर से बात यह कि हर एक ये जो लाइट है ये कुछ ज्यादा स्ट्रॉन्ग और पावरफुल है, एटलीस्ट डिवाइन ट्रांसफॉर्मेशन रेलम का कोई क्रिएचर है, चाहे इसका इंटरनल वर्ल्ड ही क्यों ना हो, ये क्लियरली इम्पॉसिबल नहीं है। वेल इतने तो हैं ही Luo Zhang की बॉडी में। Luo Zhang सोच रहा होता है कि ये सोच रही होगी कि अभी कुछ गलत है। इस टाइम मैंने अपना पावर ट्रांसफर एबिलिटी को यूज किया है इसके एब्जॉर्प्शन को ट्रांसमिट करने के लिए सूडो सेंट्स के पास। तो एक तरह से मैं मिडिल मैन एक्ट कर रहा हूँ इसके और उनके बीच में। अच्छा मतलब सूडो सेंट्स की लाइफ को ऑब्जर्व कर रहे हैं। फिर ऐसे और ज्यादा वो लाइट के बॉल्स निकल रहे होते हैं। किंग ऑफ लाइफ घबरा जाती है, सोच रही होती है ऐसा लग रहा है कि इसने इसकी पावर को भी ट्रांसमिट कर दिया किसी दूसरी जगह पे, ये इसकी लाइफ फोर्स नहीं है। मुझे लगता है कि मैं ऐसे यूजलेसली अब्जॉर्ब करती जा रही हूँ पावर को। अब तो मेरे पास कोई भी तरीका नहीं है उसको रिवाइव करने का, अब तो मेरे पास कोई भी तरीका नहीं है इसे रोकने का। चलो रिवाइव करती हूँ मैं शेडो हेवनली वेनेटेट को, वो मरने वाला है। या बोलती है कि मैं एटर्नल नाइट टॉर्चर को स्टार्ट करती हूँ, मैं इसे सील कर देती हूँ, ऐसे कम्प्लीटली एलिमिनेट नहीं होगा पर यही हमारा लास्ट चांस है इस मोमेंट पे। या बोलती है अगर तुम मरना नहीं चाहते हो तो ऐसा क्यों नहीं करते कि तुम अपनी लाइफ को सबसे ज्यादा पावरफुल पनिशमेंट में एंजॉय करो। या सोच रही होती है कि सर्टेन अमाउंट ऑफ फेथ चाहिए एटर्नल नाइट टॉर्चर को स्टार्ट करने के लिए, पर इसको मैं नहीं मारूंगी तो एक तरह से मेरे रेस के ऊपर ये गंद फैलाएगा। Luo Zhang बोलता है अच्छा ऐसी बात है, क्या तुमने कोई भी चेंजेस को फील नहीं किया? या वो हैरान हो जाती है, बोलती क्या ये क्या हो रहा है, मैं अपनी पावर ऑफ फेथ को गैदर नहीं कर पा रही हूँ। नहीं ये तो किंग्स प्लेटफॉर्म है। वेल जो वो होता है पिरामिड टाइप, उसमें क्रैक्स पड़ रहे होते हैं, वो टूट रहा होता है, पूरा जो पिरामिड होता है उस वो टूट जाता है। King of life, king of punishment, absolute fire heavenly venerate तीनों बोलते हैं क्या। तो वहां पे हमें एंसेस्ट्रल ड्रैगन दिखाया जाता है। वेल बच्चा बड़ा हो गया है। जुन उसके ऊपर बैठी होती है और बोलती है कि मैं वापस आ गई हूँ। Well wow this is cool guys. जुन नीचे आ जाती है लैंड होके। Luo Zhang बोलता है जुन तुम तुम वापस आ गए? जुन बोलती है हाँ। जुन उसे हक कर लेती है और बोलती है सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। Luo Zhang भी ब्लश कर रहा होता है, सोच रहा होता है मेरा फर्स्ट टाइम है कि जुन ने मेरे को हक किया है, ये लिटिल स्ट्रेंज लग रहा है पहले, पर अब मेरे को शांति सी फीलिंग आ रही है और एक पीस वाली फीलिंग आ रही है जो मैं काफी लंबे टाइम से मिस कर रहा था। Guys I want this luck guys, इसे क्यों हक कर रहे हैं, मेरे को भी करो कोई। वेल Luo Zhang सिंप है, मैं नहीं हूँ, sorry I don't need anyone. जुन बोलती है कि इस दिन के लिए मैं काफी लंबे टाइम से तुम्हारा इंतजार कर रही थी बिच। या बोलती है कि तुम किसे बिच बोल रहे हो, और ऊपर से बात है कि तुम्हारी बॉडी कैसे वापस आ गई तुम्हारे पास, और ये सिक्स क्लाउड ड्रैगन कौन है तुम्हारे सामने, और जो पावर ऑफ फेथ है वो कम्प्लीटली डिसअपियर कैसे हो गई। पहले इतने ज्यादा क्वेश्चन। Luo Zhang बोलता चलो मैं एक्सप्लेन करता हूँ। जो क्योस तुमने फैलाया हुआ था मैंने उसका एडवांटेज लिया और एंसेस्ट्रल ड्रैगन और जुन की साउल को उन क्रैक्स में भेज दिया था ताकि वो किंग्स प्लेटफॉर्म में जा सके। जिस टाइम तुमने मेरे को पिन कर दिया था एंसेस्ट्रल ड्रैगन ने पावर ऑफ फेथ को एब्जॉर्ब कर लिया दोनों पूल से, और उसकी वजह से जुन को परफेक्ट बॉडी मिल गई इनके पूल ऑफ फेथ से। वो दोनों बोलती है तुम, जुन बोलती मेरा स्पेयर, Luo Zhang बोलते ये लो। Luo Zhang स्लोटर स्पेयर को उसको दे देता है, जुन उसे पकड़ लेती है। जुन के दोनों विंग्स बाहर आ जाते हैं और बोलती है वो कि टाइम है हमारी सबसे लंबी बैटल को खत्म करने का। या बोलती है अगर मेरे पास फेथ के पुल की पावर भी नहीं होगी पर मेरे को फिर भी तुमसे डर नहीं है। वो फिर अपना अटैक यूज कर देती है। जुन भी अपना holy spear of slaughter use करती है और उसका जो अटैक होता है वो उसके वेपन को रोक लेती लेता है याओ के, और उसके अटैक को डिस्ट्रॉय कर देती है वो। याओ का वेपन उसके पास दोबारा आ जाता है, याओ द्वारा अपना अटैक यूज करती है सेक्रेड थंडर चेन हैमर। वो जुन की तरफ आ रहा होता है, जुन वेल नॉर्मली उसे डिफ्लेक्ट कर देती है और बोलती है वो कि तुम कुछ ज्यादा वीक हो अभी। सो गाइस episode नंबर 377 इतना। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करनी, फिर लाइक कर दो, शेयर करो दोस्तों के साथ, कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय बाय।